एक है योग की अपनी ज़ा देते हैं, इसको लगरे योग मुझी दून हो जाएगे पावा के महावा क्या मेरे सबसे ज़ादर सहरयोगी वही हैं जो स्रेश की जोगी हैं और जो बच्चे मुझे आख दंपे रोग याद करते हैं वही मेरे सबसे ज़ादर सहियोगी है कैको को आख दंपे योग लगाने का लफ्स दे सकते हैं ले सकते हैं, जो आख दंते योग लगाने का बेटर मेरे हां ला शिक नहीं बोलो कौं कौं करेगे हैं? सब नहीं, सब से नहीं होगा। और हमें यह नहीं जानना चाहिए। जब तक हमाना योग चार बंदे ना हो। कोई भी आत्माई संसाम में माया जीत नहीं बन सकती। माया को जीतने के लिए चार बंदे यो और से चार बंदे लिकारम विनास करने के लिए सबात लें। अगर हमारा लक्स को पचलते बंदे, आतने श्मर्टी स्वरूप रह सकते हैं। जो केवल बैख कर मन को इकाल करना ही नहीं है। स्ट्रेश के स्मर्टियों में रहना। इस स्मर्टी है आपको इजो रासी का फेरी फूरा हुआ। और मुझे घर वाफिश चलना है। योग हो गया है। इसको रखने की जरूप नहीं है। आपको इसमर्टी है। सत्यु प्रेटा युग में हमने दो युग कर देख स्वरूप में जिए अंशाय। योग हो गया। किसी विश्वमान में हम इसके हैं। इसकी चब से हम कर सुपी हैं। वो सम्योग हो गया। गोजन मनाते हुए। अगर आपको दो काई भी गोजन बनाना है। और दो तीन रखते रखते हैं। उसमें आप अप्यास कर रहे हैं। आपको दो इत्ता आत्मा हूँ। तो यह योग हो गया। और भी सम्योग हो गया। और भी सम्योग हो गया। क्रिया है। यदि आपके वड़ी अप्यास करते हैं। आत्मा हूँ। यह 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 सम्योग हो गया। अब वो आठ अप ग्रमिकर का लफ्स कौन बना सकते हैं। अब सम्योग है। यह यह इस्वर्त नहीं है। यह पर टैनिसन की लाफ्स है। सम्यव पहने सवे रुख कर हमारा योग सुनधन मार्ज़नुम। कहँ नहीं को इसंदन दिया था। उठो तो , उठो तो , मुस्क्राव्टे रूए। मुस्क्राव्टे रूग कर यह यह योग सुरू है। यह मुझ जरूभी होता है कि हम सबेरे सुन्दर संकल्ब करें तो कल का प्रभाब, राथ का प्रभाब, भोजन का प्रभाब, बिमारी का प्रभाब, व्यक्त का प्रभाब उसमा जाएगा। कौक इंपोर्टरी चीज़ है किसको चीटर धारम करने हैं। सबेरे उठकर जितने स्रेश संकल्ब करें ये उतना ही व्यर्थ से मुक्त रहें। इसलिए के वज योग नहीं, स्रेश संकल्ब करें। ठीक है? जब आत्मा रहत संकल्बने रहने रखता है, ये उसकी संकल्ब करें। जब आत्मा बहुत रेशन कल्पों ने रहने ड़ती है ये इकुस्कीशन को वही तर्दिता कहलाती है